हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो देखो, जैसा हमने अपने अनाउंसमेंट वीडियो में डिस्कस किया था cbse class 10 के लिए कि हम लोग पूरे पूरे चैप्टर्स का एक एक करके one shot लाने वाले हैं। उस सीरीज में पहला जो चैप्टर है आपका Real number. देखो, हमने जो स्टडी प्लान दिया है उस स्टडी प्लान के अकॉर्डिंगली ही हम काम करने वाले हैं और उसी हिसाब से वो चैप्टर्स हम अपलोड करने वाले हैं आपके लिए। पहला चैप्टर आज जो है वो Real number, नेक्स्ट चैप्टर हम स्टैटिस्टिक्स पे करने वाले हैं उसी ऑर्डर पे, जिससे आपका कम समय में अच्छा मार्क्स गारंटीड हो पाए। पहले हम लोग पार्ट ए के सारे चैप्टर्स देख लेंगे टिल नवंबर, बाई नवंबर हम लोग ये पार्ट ए के चैप्टर्स देख लेने वाले हैं। तो Real number चैप्टर्स पढ़ने से पहले Real number चैप्टर पे हम लोग Real number है क्या, नंबर क्या है, नंबर सिस्टम क्या है, चलिए पहले वो जान लेते हैं, ठीक है ना। सो देखो, कोई भी चीज हमें जब नेचर में दिखता है ना, ठीक है, तो हम इसे बोलते हैं नेचुरल नंबर। ये जो है अपना नेचर में, मतलब नेचर में क्या बोल रहा हूं मैं कि आपको देखो 1 2 3, ये सारा चीज आप नेचर में देखते हो। आप कभी पेड़ पे सुनते हो क्या 0 आम है, 3.5 आम है, या किसी के घर में 4.2 मेंबर्स हैं? नहीं सुनते ना। नेचुरली क्या होता है, इसके घर में 3 मेंबर है, 4 मेंबर है, 5 मेंबर है, 10 मेंबर है, 50 मेंबर है, 50 थोड़ा ज्यादा हो गया, वो जिला हो जाएगा घर में, जो भी हो। तो नेचुरल नंबर्स होने वाले हैं, ठीक है ना। तो इस नेचुरल नंबर्स को हम लोग एन से डिनोट करते हैं, ये नेचुरल नंबर्स है। इसी पे जब हम लोग 0 भी ऐड कर दे तो वो बन जाता है होल नंबर, वो बन जाएगा आपका होल नंबर, डब्ल्यू से डिनोट करेंगे। फिर इसी में हम लोग जब नेगेटिव भी डाल दें तो वो बन जाता है इंटीजर, माइनस वन माइनस टू, ये पूरा बन गया अपना इंटीजर, आई से दिखा देते हैं। और इंटीजर के साथ साथ अब थोड़ा क्या करते हैं, फ्रैक्शन भी डाल देते हैं, ठीक है। तो ये बन जाता है अपना रैशनल नंबर, ठीक है, ये बन गया अपना रैशनल नंबर। अभी रैशनल नंबर बहुत ज्यादा क्यू से दिखाया जाता है। रैशनल नंबर के साथ साथ एक और नंबर है, एक और नंबर सिस्टम है जो इससे थोड़ा डिफरेंट है, रैशनल से डिफरेंट है। वो क्या हो जाएगा, irrational, ठीक है, वो हो जाता है irrational. Root three, root five, pi, e, ये सारे irrational नंबर्स के एग्जांपल्स हैं।
इसमें थोड़ा डिटेलिंग पे अभी बात करेंगे हम लोग, क्योंकि इस चैप्टर में हमें ये भी प्रूव करना होगा कि नंबर irrational है, ठीक है। तो इस पे अभी हम लोग और डिटेल पे बात करेंगे। और इन दोनों को अगर हम एक साथ ज्वाइन कर लेना तो ये बनता है Real number. देखो यहाँ जो अभी हमने रैशनल नंबर पे बात किया ना, यहाँ पे जो डेसिमल वाला बात किया, डेसिमल में दो तरह के डेसिमल होते हैं, एक टर्मिनेटिंग और एक नॉन टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग मतलब 3.75, 2.932, ये हो गए टर्मिनेटिंग डेसिमल्स। और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल क्या होते हैं सर? नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल्स हो जाएंगे एक जो नॉन टर्मिनेटिंग होने के साथ साथ रिपीट करेंगे, जैसे 3.33333, जिनको हम लोग रिकरिंग भी बोलते हैं, जैसे 3.3 रिकरिंग। और non terminating non repeating, non terminating non repeating, इसी को बोलते हैं irrational number. Non terminating and non repeating यही है irrational number root three. बहुत बार हमने अभी सुना भी होगा एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में कि 1.732 लेते हैं, बट ये भाई डेसिमल एक्सपेंशन में बस चौथा टर्म तक है, डेसिमल के बाद 3 टर्म्स तक है, ये इन्फिनिटी तक चलने वाला है, लेकिन यहाँ रिपीट नहीं होने वाला है। तो ये जो रिपीट हो जाए नॉन टर्मिनेटिंग और टर्मिनेटिंग, इसको बोलते हैं रैशनल, और इधर वाला आया irrational. जो रैशनल नहीं उसे हम लोग irrational बोलेंगे। अब मुझे लगता है आपको Real number क्या है, रैशनल नंबर क्या है, ये क्लियर हुआ होगा। आगे हम लोग ये क्वेश्चंस भी सॉल्व करने वाले हैं कि भाई ये irrational number है, प्रूफ करके बताओ। चलो अभी थोड़ा बात कर लेते हैं फैक्टर्स निकालने पे, फैक्टराइजेशन पे। क्यों? क्योंकि आपका इसमें एक पार्ट HCF और LCM का भी है। बहुत ही इजी टॉपिक है, क्लास 6 7 से पढ़ते हुए आ रहे हो, आराम से समझ में आने वाला है। एक छोटा सा एग्जांपल लेके समझाता हूँ। मान लो 108 एंड आपको कहीं पे दिया हुआ है 45, और इनके HCF और LCM दोनों निकालने, तो हम लोग क्या करेंगे, HCF और LCM निकालने के लिए पहले 108 और 45 के प्राइम फैक्टर्स लिखेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे, वो बचपन में क्या बोलते थे इसको, हम लोग LCM कर रहे हैं, बट एक्चुअली हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, ठीक है ना। सो 3 से फैक्टराइज किया 15, 3 से आया ये 5, तो ये 3 टू द पावर 2 इंटू 5, ऐसे भी लिख सकते हो, 3 इंटू 3 इंटू 5 ये भी लिख सकते हो। एंड यहाँ पर 108 उसी तरह से, तो 2 तो 54, 2 से 27, 3 से 9, 3 तो 3, तो यहाँ मुझे मिल रहा है 2 पे पावर 2 इंटू 3 पे पावर 3, ठीक है ना। ये ऐसे लिखो 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3। अब इनके अंदर HCF लिखना है आपको, इन दोनों का HCF अगर लिखना है तो क्या करना है, जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, फैक्टर क्या है, कॉमन होना चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है 3 इंटू 3, इसको मैं लिखता हूं LCM में, HCF में। अब LCM लिखते टाइम क्या करते हैं हम लोग, तो ये तो आ ही गया 3 इंटू 3। अब जो बाकी बचा हुआ पार्ट है वो हम लिखेंगे, इसलिए HCF को बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वही बोलते हैं यहाँ पे लीस्ट कॉमन मल्टीपल, लीस्ट जो भी मल्टीपल है। तो यहाँ आ जाए 2 इंटू 2 और यहाँ आ गया 5 और एक 3 बचा हुआ है, हाँ एक और 3 है। अब एक चीज देखना, HCF जो है ना वो LCM में हमेशा रहेगा, तो दो नंबर का जो HCF है, that HCF is a factor of LCM और LCM is a multiple of HCF। इस तरह का question आपको एसर्शन रीजन में या MCQ में मिलेगा, हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी ये सब चीजें अच्छे से समझो, one shot है, पूरा चैप्टर खत्म करने वाले हैं एक ही वीडियो में, ठीक है ना। बट एंड तक बने रहना, एसर्शन रीजन MCQ सब करवाने वाला हूं मैं, ठीक है ना। चलो, तो अभी HCF तो बन गया मेरा 9 और LCM जो है वो क्या है 9 और यहाँ क्या है 27, 27 इंटू 2 कितना हो गया, 27 इंटू 2 54, 54 और ये 10 यानी 540। अच्छा, इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं तो क्या बनेगा, LCM इंटू HCF क्या बनने वाला है मेरा 540 इंटू 9, 54 इंटू 9 कितना हो जाएगा, 54 इंटू 9 कर लेते हैं, 54 इंटू 9 देख लेते हैं क्या बनता है, 6 तो 3, 45 48, सो 4 8 6 और ये 0।
ठीक है ना। तो ये बना मेरा LCM इंटू HCF। अब जरा इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं ना, 108 एंड 45, 5 से किया ये 40 एंड 540, 4 से तो 432, इधर क्या 0, इधर 6, इधर 8 और 4। दिखा, एक प्रॉपर्टी दिखाना था मुझे, इसलिए मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा था। तो किसी भी दो नंबर के लिए क्या याद रखना है, किसी भी दो नंबर के लिए for any two numbers LCM into HCF is equal to product of two numbers. LCM into HCF is product of two numbers. अगर ए बी वो नंबर है तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, ठीक है। नहीं बनने वाला ये स्क्वायर ठीक से क्योंकि मैंने इंक्लाइंड लिखा, कोई बात नहीं, समझ में आ गया, समझ में आ गया, ठीक है ना। तो चलो अब question पे बढ़ते हैं। अरे पहला question किधर है भाई, ये तो थर्ड नंबर है। अरे वाह, थर्ड वाला ऊपर चला गया, फर्स्ट वाला यहाँ है। चलो तो यहाँ से स्टार्ट करते फिर। अच्छा वो कॉपी हो गया ऊपर, कैन टू नंबर्स कि ये एक्स्ट्रा आ गया है। अच्छा मैं वहां गलती से पहुंच गया था। चलो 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 कोई बात। तो what is the HCF of the smallest prime number and the smallest composite number? अच्छा प्राइम, कंपोजिट और ऐसे ही क्वेश्चंस के साथ साथ मैं लॉजिक और बताते जाऊंगा और कॉन्सेप्ट बताते जाऊंगा। तो प्राइम नंबर्स कौन से कौन से होते हैं बाबू? अच्छा वन प्राइम है क्या? सोचो तो जरा, चलो पंद्रह सेकंड दो अपने आप को और सोचो वन प्राइम है क्या, तब तक मैं चीजों को लिखता हूं। यहाँ पे नंबर्स हैं, नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर्स, ठीक है। वन देखो ना प्राइम है ना कंपोजिट है, क्योंकि प्राइम के लिए क्या है एग्जांपल, क्या है उसका definition? Prime numbers have exactly, इनका क्या है एग्जैक्टली दो फैक्टर होता है, एग्जैक्टली दो factor, one and itself, one and itself. One का तो एक ही फैक्टर है, इसलिए वन अलग, प्राइम अलग और कंपोजिट अलग, ठीक है ना। देखो टू जो है वो इकलौता इवन प्राइम नंबर है और कोई प्राइम नंबर इवन नहीं हो सकता। सो टू थ्री फाइव ये सब प्राइम है। कंपोजिट जो पहला नंबर है वो फोर है। यहां बोला है what is the HCF of the smallest prime number and the smallest composite number. So smallest prime number लिखेंगे हम लोग, जो कि 2 है, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर जो कि 4 है, तो इनका HCF जो है वो 2 है। ठीक है, ऐसे ही दिख रहा है। अच्छा, अब एक और बात समझ लो, वो प्राइम या रिलेटिवली प्राइम किसको बोलते हैं? देखो जैसे 14 और 15 है ना, ये दोनों प्राइम नंबर्स नहीं है, बट इनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है एक्सेप्ट 1, क्योंकि इसका फैक्टर क्या है 2 इंटू सेवन और ये 3 इंटू फाइव, तो इनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है एक्सेप्ट 1, इसलिए हम लोग क्या बोलेंगे कि ये को प्राइम है या रिलेटिवली प्राइम है। प्राइम में आने वाला है, बताऊंगा मैं, ध्यान देना जितनी बातें मैं बोल रहा हूं ये सब आगे क्वेश्चंस में काम आने वाला है। Now the HCF and LCM of 480 and 720 using prime factorization method. Prime factorization method use करना है 480 और 270। अब मैं लिखता जाऊं, वैसे LCM कर लो जी आप। सो 2 के बाद आता है 240, 2 से लिखा तो 120, 2 पे 60, 2 पे 30, 2 पे 15 और 3 और 5। देख लो, 5 into 3 15, 30, 30, 60, 120, 120, 240, 480। 720 लिखना है 2 इंटू 2 इंटू 2, मतलब 2 से आ गया मेरा 360, 360 के बाद 180, 90, 45, 15, इधर गया 15 के बाद 5 आ जाएगा 3 से। आप ऐसे बना भी सकते हो, ये भी कर सकते हो, कोई रोक रोक नहीं है कि 720 लिखा, यहाँ लिखा 3 240, यहाँ लिखा 3 80। अच्छा, पहले 3 लिख दिया कि पहले 2 लिख दिया, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला आपको। ये रफ वर्क में आप करते हो, आपको वैसे करना है आप वैसे भी कर सकते हो कि नहीं हम 2 से करेंगे पहले, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं कि 2 किया 360, 2 किया 180, 2 दिया 90, 245, 315, 3 5। समझ में आई बात? अभी देखो ये क्या हो रहा, यही है ना, इसको लिख दूं मैं 2 पे power 4, 3 to the power 2 and 5 to the power 1 है, 5 ही रखो। यहाँ देखो 2 to the power 2 to the power 5, 3 and 5। अभी 2 टू दी पावर 4 तो सभी में है, मतलब ये देखो ये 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 4 2 और इधर भी 2, तो HCF जो है वो कितना, टू पे पावर फोर तो नहीं लो, मतलब ऐसे ही लिख दो two into two into two into two, और इसके बाद एक थ्री और एक फाइव, जो कि बन जाएगा इधर sixteen into five eighty into three two forty. Using prime factorization बनाइए। अब देखो LCM बनाओ इसका, LCM क्या हो रहा है भाई, मैं पहले ही लिख दूं यहाँ पे टू फोर्टी आराम से, LCM लिख देता हूं मैं टू फोर्टी इधर ही, ठीक है ना। यहाँ पे क्या किया, LCM में टू फोर्टी पहले से ही लिख देता हूँ क्योंकि HCF तो आने ही वाला है। अब बाकी का काम आगे बढ़ाते हैं, मतलब ये वाला टू तो छूटा हुआ था ना, इसको लिखो, ये थ्री छूटा हुआ है ना, इसको भी लिखो, तो ये कितने होगा टू और थ्री यानी कि सिक्स और टू फोर्टी, ठीक है ना। मतलब थ्री से ये सेवन ट्वेंटी और फिर फोर्टीन फोर्टी, ठीक है। LCM जो है बन गया फोर्टीन फोर्टी, HCF जो है वो टू फोर्टी। और LCM हमेशा हमेशा एक फैक्टर होता है, मतलब HCF हमेशा एक फैक्टर होता है LCM का, LCM हमेशा मल्टीपल होता है HCF का। Can two number have 24 as their HCF and seven twenty, seven two nine zero as their LCM? So check कर लेते हैं, 24 से ये डिविजिबल होना चाहिए, तो देखते हैं 3 टाइम्स 72 खत्म, यहाँ 9, यहाँ 0, यहाँ 9 0, ये 3 टाइम्स 72, तो ये तो फैक्टर है नहीं। सो 7290 और उल्टा ये भी लिख दो, 24 is not a factor of 7290। समझ में आ रहा बात? 7290 LCM अगर है तो HCF 24 हुआ, तो भाई फिर 24 तो उसका फैक्टर होना चाहिए, क्योंकि HCF तो LCM का फैक्टर होता है। यही बात करते हुए आ रहे थे स्टार्टिंग से, समझ में आ रहा है क्यों बोल रहा था मैं, question में यूज होने वाला था कॉन्सेप्ट तभी बोल रहा था, ठीक है। अभी देखो, so 24 is not a factor of 7290, so we can not have have two numbers having HCF 24 and LCM 7290। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो 7290 LCM बन जाए और HCF रहे 24, ऐसा हमें नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये 24 इसका फैक्टर नहीं है। अभी तो क्या बोल रहा है, HCF of 85 and 283 is expressible in the form this। तो सीधा सीधा बात है बाबू, ऐसा question ज्यादा आपको Mcq में मिलेगा, मैंने यहाँ भी रख दिया। सो 238 और 85, अभी HCF निकालना है, किस मेथड से निकालना है बोला नहीं है, देख लेते हैं। 238 ये 2 से तो डिविजिबल है ही क्योंकि एक इवन नंबर है। सो 119 ये भाई 7 से होता है, 17 टाइम्स। थोड़ा टेबल दिमाग में रहना चाहिए, मैं गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा हुआ, हम लोगों को क्या होता था स्कूल में ना, वो नहीं होता है क्लास में सर दो एकम दो, दो दूनी चार, तो वो पहाड़ा पहाड़ा बोलते थे उस टाइम, ठीक है। टेबल तो अभी इंग्लिश मीडियम में हो गया, तो ये याद रखना पड़ता था, नहीं तो लंबा वाला छड़ी होता था, ठीक है। तो ये वो भी रीजन है कि याद रह जाता, ठीक है ना। करते करते भी प्रैक्टिस में आपको रहेगा कि ऐसे 119 जो है वो 17 इंटू 7, नहीं तो आप करते हुए जाओगे 3 से 4 से 5 से 6 से 7 में मिल ही जाएगा, लेकिन अगर याद रहे टेबल तो ज़्यादा काम आता, ठीक है ना। चलो, और अभी 85, 85 तो दिख ही रहा है कि भाई ये तो 17 और 5 है, ये तो अलग से करने की जरूरत भी नहीं है। तो HCF दिख गया, HCF is nothing but 17। अब अगर HCF इस तरह से एक्सप्रेस किया हुआ है 85m minus 238 is equal to 17, क्योंकि वही है HCF। तो अभी 85m is equal to 17 plus 238। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे कैलकुलेशन में दिमाग लगाने वाला हूँ, वो देखना, ये आपको एक और जगह पे काम में देने वाला है, इसलिए मतलब ऐसा करेंगे, वो होता है ना buy one get one free, एक कॉन्सेप्ट करो, एक question करो, दूसरे question में भी काम आने वाला है, ऐसा काम करते हैं। सो, मैंने अभी यहाँ पे फैक्टराइज किया था 238 को, कैसे 238 में 17 था और इधर 7 इंटू टू फोर्टीन है, सो 14 इंटू 17। अगर मैं 17 को कॉमन रखता हूँ तो 1 प्लस 14 17 इंटू फिफ्टीन। आपको ऐसा question दिया जाएगा कि आपको प्रूव करना है कि ये कॉम्पोजिट नंबर है। ऐसा question दे दिया कि बताओ कि ये कॉम्पोजिट नंबर है, या आप चेक करो ये कॉम्पोजिट नंबर है, या रीजन दो कि ये कॉम्पोजिट नंबर है। तो भाई एक कॉम्पोजिट नंबर जो फंडामेंटल अर्थमेटिक है अपना ना नंबर्स का, कि भाई एक कॉम्पोजिट नंबर को हम डिफरेंट प्राइम फैक्टर्स के मल्टीपल में लिख सकते हैं। आप प्राइम को नहीं लिख सकते, प्राइम रहेगा, मान लो ये थ्री है, आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते थ्री इंटू टू, या मान लो यहाँ पे अगर कहीं पे इलेवन है, इसको मैं ऐसे थ्री इंटू टू नहीं लिख सकता ना, नहीं मेरे पास ट्वेल्व है तो मैं लिख सकता हूँ two into two into three. तो आपको ये प्रूव करने को आ सकता है, बोला जा सकता है यदि हाँ भाई ये तो कॉम्पोजिट है, तो आप ये लिखने के बाद बोलोगे कि भाई ये तो डिफरेंट प्राइम के मल्टीपल पे लिखा जा सकता है, इसलिए ये कॉम्पोजिट है। अब यहाँ क्या काम आया देखो, कैलकुलेशन इजी हुआ, आपको मल्टीप्लीकेशन कम करना पड़ा। क्यों? 17 15 डिवाइडेड बाई 85, तो 17 से ये 5 टाइम्स और 5 से ये 3 टाइम्स, तो m का वैल्यू मेरा कितना आ गया बाबू 3। ठीक है, चलिए ये सेम तरह का question है, एक मैंने रख दिया है आपके लिए, सेम टाइप है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है, ठीक है ना। ये भी तो समझ में आए कि आपको कितना समझ में आ रहा है, ठीक है। और हाँ, ये अपने तक ही मत रखो, देखो ऐसा क्या कि अभी के टाइम पे ना, अब ये जो टाइम आ गया है यहाँ आपका दो महीना तीन महीना के अंदर, दो महीना ही I guess, दिसंबर तो, तो आप पढ़ो ही नहीं, तो अक्टूबर और नवंबर लेस देन टू मंथ्स है, ठीक है, फिफ्टी डेज अराउंड आप समझ के रखो अपनी तैयारी के लिए, प्री बोर्ड्स आपके आ जाएंगे। तो उसके पहले वो जो पार्ट ए वाला चैप्टर हमने डिस्कस किया ना, जिसमें आपका फोर्टी नाइन आराम से आप ला सकते हो आउट ऑफ एट्टी, और उधर वाले चैप्टर से अगर फाइव सिक्स भी ला दिया ना भाई, फिफ्टी फाइव प्लस ट्वेंटी, ये बस इस फिफ्टी डेज के प्रिपरेशन में आप seventy five out of hundred score कर सकते हो। और बोर्ड्स तक जाते जाते तो हम लोग नाइन्टी क्रॉस करने वाले हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते ना। In a school the duration of period of junior sections is forty minutes. तो क्या जूनियर सेक्शन का फोर्टी मिनट्स है और सीनियर सेक्शन का जो पीरियड है वो वन आवर का है। और फर्स्ट बेल जो है वो नौ बजे बजी हुई है, नौ बजे। When the two bells ring together, तो भाई सीधा सा बात है, पहला वाला जूनियर सेक्शन जो है उसको लगता है फोर्टी मिनट्स बाद, और सीनियर सेक्शन का जो है वो है सिक्सटी मिनट्स। तो अब बाबू HCF बोल रहा हूं मैं, सॉरी, LCM ऑफ फोर्टी, क्योंकि लीस्ट कॉमन मल्टीपल चाहिए, LCM ऑफ फोर्टी और सिक्सटी निकाल लीजिए आप। तो LCM ऑफ फोर्टी एंड सिक्सटी निकालने के लिए फोर्टी में मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी इंटू थ्री, आप इसको तोड़ के लिखना, मतलब तोड़ के लिखना इन द सेंस लिख ही देता हूँ मैं, two into two into five into three, three यहाँ कहाँ है, इंटू टू, थ्री तो सिक्सटी में है, और 60 में two into two into five into three, देखो twenty into three, twenty into two, ठीक है ना। तो LCM में पहले क्या आने वाला है, जो कॉमन है वो लिख लो, लिख लो उसको, कॉमन वाले पार्ट को, मतलब कि ये वाला पार्ट जो कि है 20, और अब बचा हुआ 2 और 3, ठीक है ना। एक मिनट रुकना, 20 इंटू 2, 20 इंटू 3, 20 इंटू 2 एंड 3, एकदम सही है, एकदम सही है। तो ये आया 120, 120 यानी कितना, 2 आवर्स, 120 मिनट यानी कितना बाबू, 2 आवर। तो बात बताओ कब ये बेल दोबारा बजेगा, 9 ए एम पे बजा था, ये दोबारा तब साथ में बजेगा। फर्स्ट बेल जो है वो ईस्ट सेक्शन का 9 ए एम था, दोबारा तब बजेगा 11 ए एम पे, 11 ए एम मिला भी लो। 9 के बाद जो जूनियर सेक्शन है उनका हुआ होगा 9:40, ठीक है, फिर 10:20 और फिर 11, और सीनियर सेक्शन का 9 के बाद हुआ होगा सीधा 10 और 10 के बाद 11, ठीक है। देखो अरे गिर मत भाई, रह जा, रह जा, रह जा, अभी बहुत काम बाकी है। कंपोजिट वाला बात पहले ही कर दिया था, question देख लेते हैं, दिखाना है, एक्सप्लेन करना है वाई दिस इज कंपोजिट। तो बाबू 17 into 11 plus 2, ए काहे का plus 2 into 2 plus 17 into 11 plus 5। सो 17 और 11 कॉमन रखो तो क्या मिलेगा, 2 प्लस 5। अब बनता है 17 इंटू 11 इंटू 7, और अब वो रामायण लिख दो that it can be expressed as product of different prime numbers. क्या it can be expressed as product of different prime numbers? थोड़ा इधर आ भाई, क्या परेशान किया हुआ है आज, ठीक है। So it can be expressed as different क्या prime factors, और it can be expressed as product of different prime numbers. So this is composite, this is composite. आइए अब now the LCM of two number is 14 and their, uh, the LCM of two number is 14 times of their HCF, and the sum of LCM and HCF is 600. Sum of LCM and HCF is 600. और भाई LCM मैं मान लेता हूँ कि HCF जो है, मानता हूँ चलो कि HCF है x, तो LCM कितना, LCM है 14x, LCM है 14x। समझ में आया बात? मेरा यहाँ पे अगर HCF है x तो LCM है 14x, क्योंकि बोला है 14 टाइम्स। अब क्या बोला है, sum of LCM and HCF is 600, so x plus 14x is 600।
15x is 600, x is equal to this by 15 that is 40। तो बाबू LCM कितना भवा? 40, uh, HCF 40 and LCM 14 into 40, five four, five sixty, 560। अब if one number is 280, अब हमारे पास तो एक तरीका है ही कि LCM product of two number क्या बोला है देखो, if one number is 280 find the other number. मान लेते हैं अदर जो नंबर है वो y है, तो 280 इंटू y क्या होने वाला है? LCM of two number is equal to the LCM and HCF, the product of LCM and HCF of two number is equal to product of two number. Product of two number क्या हो रहा है? LCM और HCF का ही प्रोडक्ट है। तो यहाँ लिखते हैं ना LCM कितना है, LCM LCM कितना है 560 और HCF कितना है 40। तो ये हो गया। दूसरा नंबर जो है बाबू वो है 80, दूसरा नंबर है 80। इन दोनों का LCM जो है वो है कितना 560 और HCF जो है वो है कितना 40। रफ में चेक कर लेते हैं क्या, HCF 40 आ रहा है, 280 है और 80 है। इसको मैं 40 इंटू 2 लिख रहा हूँ क्योंकि चेक करने के लिए लिख रहा हूँ इसलिए डायरेक्ट, एंड 40 इंटू 7। सो देखो 40 इंटू 14 जो है वो LCM है, यानी सही आया है अपना answer. So the other number is, other number is, other number is 80। चलो अब जल्दी जल्दी आगे जो है वो ये बढ़िया है। Prove that root 3 is irrational. देखो root 3 irrational है, ये प्रूव करना है। हम लोग ना मान लेते हैं कि root 3 रैशनल है। मतलब कैसे होता है किसी के बारे में बताना है, अगर मान लो अभी मैं आपके मम्मी पापा से मिलूं और वो बोले नहीं मेरा बच्चा जो है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहा है, एकदम से मतलब पूरा प्रिपरेशन उसका खत्म हो रहता है। मैंने जब उससे पूछा कि बाबू तुमने क्या पढ़ा है, तो बताता है सर एनसीईआरटी का पहला वाला जो एक्सरसाइज है उसके हर एक्सरसाइज में तीन-तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। तो इससे तो बाबू तुम्हारा अच्छा नहीं होने वाला है maths. तो मतलब जो सुन रहे हैं तुम्हारे बारे में वो नहीं होने वाला है कि हाँ मेरा बच्चा अच्छा maths करने वाला है। तो अच्छे maths के लिए तो पूरा पढ़ना पड़ेगा।
ठीक वैसे ही यहाँ अगर हम किसी को irrational मान लेते हैं या रैशनल मान लेते हैं, सॉरी किसी को रैशनल मान लेते हैं, पहले मान लिया कि चलो रैशनल है, फिर दिखाएंगे नहीं इसमें रैशनल वाला कोई भी लक्षण नहीं है, आपके नंबर में माफ कीजिएगा कोई भी रैशनल वाला लक्षण नहीं है, इसीलिए ये irrational है। ये होता है तरीका ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का कॉन्ट्राडिक्शन से। नहीं, नहीं एक और चीज समझो, 144 जो है ना वो 12 का स्क्वायर है, 144 9 का मल्टीपल है, बट 12 जो है वो 9 का मल्टीपल नहीं है। 9 is not a factor of 12 but 9 is a factor of 144। ऐसा करिश्मा हुआ कैसे, ऐसा क्यों हुआ? तो भाई 12 क्या है, 2 इंटू 2 इंटू 3 है। 12 क्या है, 2 इंटू 2 इंटू 3 है। भाई रेलेवेंट है, हाँ, ऐसा मत सोचना कि अचानक से मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, अभी काम में आने वाला है, इसलिए इसको अच्छे से समझो। हाँ, ये नहीं कि ये इरेलीवेंट चीज है इसको स्किप करो आगे बढ़ो, नहीं, ये समझो, ये अभी इसके प्रूफ में काम आने वाला है। सो 2 इंटू 2 इंटू 3, और यहाँ 144 में क्या होगा कि 2 इंटू 2 इंटू 3 है और फिर से 2 इंटू 2 इंटू 3 है, तो ये 3 और 3 मिलके यहाँ 9 बन गया जो कि यहाँ नहीं था। तो इसीलिए कभी भी 9 is a factor of A, मैं 9 is a factor of, 9 is a factor of A square, तो मैं ये नहीं बोल सकता कि 9 is a factor of A, क्योंकि 9 प्राइम नहीं है। अगर 9 प्राइम होता तो मैं ऐसा बोल पाता। क्या 9 प्राइम नहीं है, वो दो नंबर्स को मिला के बन सकता है, बट अगर 9 प्राइम होता है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे 2 की बात कर रहा हूं, 3 की बात कर रहा हूं, 5 की बात कर रहा हूं, 7 की बात कर रहा हूं, ये प्राइम नंबर्स है, ये किसी और से मिलके नहीं बन सकते। ये ऐसा नहीं है कि एक नंबर इधर से आया, एक नंबर इधर से आया, दोनों का फैक्टर मिला बन गया, नहीं, वो 9 में पॉसिबल था क्योंकि 3 और 3 मल्टीप्लाई होके बन गया 9। इसीलिए 9 is a factor of A square but 9 is not a factor of A इस केस में। यहां मैं नहीं बोल सकता, लेकिन 2 और 3 के केस में बोलूंगा। चलो अब देखते हैं इसका proof. So let root 3 is rational. तो भाई अगर root 3 रैशनल है तो किसी भी रैशनल नंबर को p by q के फॉर्म में लिखा जा सकता है।
where P and Q are co-prime. Co-prime का मतलब क्या होता है? Having no common factor, are co-prime. और अच्छे से लिख दूं मैं इसको, co-prime having no common factor except 1 and q is not equal to 0. Obvious सा बात है, डिवीजन कर रहे हो, not equal to 0 होगा। क्या करो इसको, squaring both sides, squaring both sides we get p square is equal to q square. अब लिखेंगे p square is equal to 3q square, 3q square. यहां लिखते हैं p is a factor और p is a multiple, sorry, p is a multiple of p square is a multiple of 3. P square is clearly a multiple of 3 भाई। Q square एक इंटीजर लिया ना हमने, ठीक है, ये p और q क्या है, इंटीजर्स हैं। P belongs to integer, q belongs to integer. So p square is a multiple of 3. As 3 is prime, as 3 is prime, p is a multiple of 3. और अगर p multiple of 3 है तो मैं लिख सकता हूं p is equal to 3m. मैं लिख सकता हूं p is equal to 3m. और ऐसा हुआ है तो मैं लिख देता हूं इसको इक्वेशन 1 में डाल के कि भाई 3m square is equal to 3q square. तो ये तो भाई यहाँ क्या किया, p के जगह पे रिप्लेस किया, तो 9m square is equal to 3q square. और अभी देखो q square is 3m square, q square is 3m square. अब फिर से वही कहानी कि q square यहाँ पे q square is a multiple of 3, so as 3 is prime, q is a multiple of 3, q is a multiple of 3. तो q square is a multiple of 3, as 3 is prime, q is a multiple of 3, और जैसे ही आ गया multiple of 3, अब क्या करना है, अब क्या करना है, देखो q is a multiple of 3, तो अभी यहाँ पे हम लोग क्या बोल देंगे, therefore P and Q have a common factor 3, so our assumption was wrong. जो मांगा, जो सोचा था एजम्पशन जो है वो गलत था भाई, ठीक है, कि P और Q का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, कॉमन फैक्टर निकल आया, 3 है कॉमन फैक्टर, ठीक है, तो 3 अगर कॉमन फैक्टर है यानी P and Q are not prime to each other, so root three is not rational, therefore root three is irrational. Irrational. अच्छा, रैशनल और irrational के बारे में थोड़ा सा एक अच्छा बात है, वो जान लो, बहुत काम आने वाला है, एमसीक्यू में कहीं दे दे, यहाँ भी काम आएगा कि दो रैशनल नंबर को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवीजन में बट सेकंड वाला जीरो नहीं होना चाहिए, तो मुझे रैशनल ही मिलेगा। एक रैशनल और एक irrational को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, ये हमेशा irrational ही मिलेगा। बट दो रैशनल, दो irrational ले लूं मैं तो मैं यहाँ कुछ बोल नहीं सकता, मे और may not be rational, may और मे नॉट बी irrational. तो जैसे मैं root 3 एक irrational है, root 3 एक irrational है, मैंने इसको मल्टीप्लाई किया, ये 3 हो गया, रैशनल हो गया। मेरा एक root 3 irrational है, रूट फाइव irrational है, दोनों मल्टीप्लाई किया, रूट फिफ्टीन एक irrational नंबर हुआ। तो irrational को मल्टीप्लाई कर दिया एक और irrational से, तो रैशनल भी हो सकता है, irrational भी हो सकता है। बट अगर आपने रैशनल और irrational लेके कोई काम किया तो हमेशा क्या देने वाला है, irrational. चलो, so prove that two root five minus four is an irrational number using the fact that root five is irrational. Root five irrational है, हमें बता दिया गया है, इस ये अब हमारी संपत्ति है, हम इसको यूज करेंगे। So prove that this irrational. मान लेते हैं फिर से वही बात, r two five two root five minus four is rational, मान लेते हैं ये रैशनल है। So r minus four is two root five और root five is equal to r minus four by two, r minus four और r r r r r r minus इधर आके प्लस हुआ भाई, r plus four by two, ये है रूट फाइव। अब एक बात बताओ, r is rational, so r plus four by two is rational, क्योंकि भाई रैशनल को रैशनल से ऐड करो डिवाइड करो वो रैशनल ही होने वाला है। But root five is irrational. एक बात बताओ, ऐसा पॉसिबल है क्या लेफ्ट हैंड साइड में irrational हो और राइट हैंड साइड में रैशनल हो? नहीं ना, इक्वल नहीं हो पाएगा ना। तो यानी एजम्पशन रॉन्ग, फिर से वही लिखेंगे आवर एजम्पशन वाज रॉन्ग। तो भैया ये सवाल भी रॉन्ग, क्या हो गया, ये रैशनल नहीं है, irrational है। क्या है, irrational. समझ में आ गया?
ये सेम तरीका आपके प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। Prove that two root seven minus five by three is a irrational number using the fact that root seven is irrational. समझे? प्रैक्टिस कर लो जी इसको। और हाँ, अगर हो जाए तो कमेंट में बता देना। यस, पिछला वाला question का तो m का वैल्यू निकाल के question नंबर 4 था, यस बताना। अब आते हैं थोड़ा असर्शन रीजन, फिर केस बेस्ड question है और फिर Mcq पे आएंगे। मतलब हर तरह का question one shot में पूरा कॉन्सेप्ट भी समझा दिया, हर तरह का assertion reason, Mcq, case based, फिर तुम्हारा स्टार्टिंग में जो थ्योरेटिकल आएगा। ये देखो चैप्टर इंपॉर्टेंट है, 6 मार्क्स है इसमें, ठीक है ना। थोड़ा सा एकदम बेस्ट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वाला चैप्टर हम लोग करने वाले हैं स्टार्टिंग में। तो देखो ये बोल क्या रहा है कि HCF of any two consecutive even natural number is always 2। Even natural number always, मतलब मैं ले लूं 10 और 12, इनका हमेशा जो है फैक्टर क्या आने वाला है, वो क्या आने वाला है 2, ठीक है। And even natural numbers are divisible by 2। देखो इवन नेचुरल नंबर्स क्या है, वो तो डिविजिबल बाई 2 है। और इनका क्या होता है, एक और चीज है कि कोई कॉमन फैक्टर होने नहीं वाला अदर देन कंसेक्यूटिव नंबर्स तो ऐसे ही प्राइम होते हैं, कंसेक्यूटिव नंबर्स प्राइम है, so even number, even natural numbers are divisible by 2। ये अच्छा एकदम करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी हो गया कि इवन नेचुरल नंबर्स क्या है, वो डिविजिबल बाई 2 होते हैं ऑलवेज। और ये जो है ये इनका HCF of any two consecutive natural number is 2, तो ये ट्रू है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, असर्शन रीजन पूरा ट्रू है, ठीक है ना। अभी देखो 0 is a rational number and any integer divided by 0 is rational, ठीक है ना। क्या बोल रहा है, 0 is a rational number, ये तो ट्रू है भाई, assertion is true. Any integer divided by 0 is a rational number. देखो भाई डिवीजन, डिवीजन बाई 0 तो पॉसिबल ही नहीं है, रीजन फॉल्स हो गया, ठीक है ना, रीजन फॉल्स हो गया। यहाँ भी question को थोड़ा सा बदल दे अगर कोई कि भाई ये 3 हो जाए, तो यहाँ भी हम बोल देंगे कि रीजन फॉल्स हो गया, असर्शन बस ट्रू, रीजन फॉल्स हो गया। यहाँ आ जाओ, असर्शन क्या है, HCF and LCM of two number is 24 and 221, ठीक है, और HCF is a factor of LCM, तो रीजन तो ट्रू है, बट एसर्शन जो है वो फॉल्स है, क्योंकि 24 इसका कोई फैक्टर होने नहीं वाला। कैसे मैंने देख के कैसे बता दिया फैक्टर नहीं होने वाला, क्योंकि 24 एक इवन नंबर है और 221 एक ऑड नंबर है, होने ही नहीं वाला। चेक क्या करना है, होने ही नहीं वाला, ठीक है ना। सो यहाँ पे assertion is false but reason is true, ठीक है, assertion is false but reason is true. समझ में आया असर्शन रीजन कैसे करते हैं? एक केस बेस्ड question देख लेते हैं, एक केस बेस्ड question देखते हैं, फिर Mcq पे जाएंगे। अब mathematics exhibition is being conducted. देखो इसमें क्या होता है ना, तुम्हारा जो वर्ड प्रॉब्लम्स पहले था ना उसी को थोड़ा सजा दिया जाता है, एक पिक्चर दे दिया जाता है और लगेगा कि हाँ भाई केस बेस्ड question हो गया, कुछ बड़ा हो गया, ठीक है ना, कुछ ऐसा बड़ा कुछ नहीं, जो है उसी का एक पिक्टोरिकल व्यू दे दिया जाता है और ये केस बेस्ड समझ में आता है तुमको। So conducted in your school and one of your friend is making the model of a factor tree, factor से tree बना रहा है। He has some difficulty and asks you to help to complete the quiz for the audience. Observe the following factors and answer the tree. अभी देखो x जो है वो ये 5 और 2 7 8 3 पे हो रहा है, तो x का वैल्यू पहला वाला मैं बोला निकालने को। पहला question क्या है, x का वैल्यू निकालना है, तो भाई ये तो इन्हीं दोनों का फैक्टर है, मल्टीप्लाई करो ना 2 7 8 3 इंटू 5, सीधा 3 इंटू 5 कितना हुआ 15 1 40 1 41 37, uh, sorry 35 and 4 39 3 and यहाँ कितना हो गया 13 10 into 3 13, so 13915 13915। देख लेते हैं फिर से, 8 से ये 15 तो 1 हो गया, 40 तो 41 हो गया, 35 तो 39 हो गया और 10 तो ये हो गया। समझ में आया? 13159 ये आ गया है मेरा 1315159 या 195, 139 13915, ठीक है 13915। अभी what will be the value of y, y किधर है 287, फिर से 287, सॉरी 28 2783 2783 2783 जो है उसका दो पार्ट में बांट रहे हैं ये लोग, एक 253 और एक y है, तो हम लोग देख लेते हैं 253 से ही 253 और यहाँ भी 3, यहाँ कुछ गड़बड़ है, यहाँ कुछ गड़बड़ लग रहा है, देखते हैं।
टू सेवन एट थ्री है और यहाँ टू फिफ्टी थ्री है। देखते हैं फाइव से कितना बार देख लेते हैं। फाइव से ये हो जाएगा टू, फाइव क्या वन नहीं, फाइव क्या वन टाइम्स वन देते हैं तो टू फिफ्टी थ्री। ये कितना मिला भाई, यहाँ पे मिल गया, ये क्या हुआ तो टू फिफ्टी थ्री, यानी ये तो इलेवन टाइम्स है, ठीक है। टू फिफ्टी थ्री, हाँ एकदम से सही है, टू फिफ्टी थ्री इंटू इलेवन है, यानी ये y का वैल्यू तो इलेवन है, ठीक है। और टू फिफ्टी थ्री भी इलेवन से डिवाइड हुआ है, फैक्टर थ्री को कंप्लीट ही कर लेते हैं हम लोग, तो टू तो ट्वेंटी टू, थ्री थ्री तो ट्वेंटी थ्री, ठीक है। सो फैक्टर थ्री को ही, फैक्टर थ्री को ही कंप्लीट कर लिया, ये कितना है ट्वेंटी थ्री। तो अब जो जो वैल्यू बोला जा रहा है वो आराम से हम लोग निकाल लेंगे। क्या बोला, what will be the value of y। देखो कितना डिफिकल्ट होता है ये सब question. What will be the value of y, eleven. What will be the value of z, z क्या है ट्वेंटी थ्री। और क्या पूछा गया, according to fundamental theorem of arithmetic this is a composite number, different factors में लिखा जा सकता है composite number. And prime factorization of one three nine one five, prime factorization क्या बनने वाले हैं, तो अब जरा यहाँ से चलना शुरू करें हम लोग, तो ये इलेवन है, यहाँ भी इलेवन है, यहाँ भी फाइव है, तो इलेवन का स्क्वायर है, यहाँ एक फाइव है, यहाँ ट्वेंटी थ्री है, यही तो प्राइम फैक्टर्स है, ठीक है ना, समझे। सो इलेवन का स्क्वायर है, दो ही बार इलेवन आया है, इलेवन इलेवन, ये हो गया इलेवन स्क्वायर ट्वेंटी थ्री और एक फाइव, ठीक है, eleven square twenty three and five देख लो, क्योंकि ट्वेंटी थ्री से इलेवन टाइम्स, फिर टू फिफ्टी थ्री से इलेवन टाइम्स और ये था फाइव टाइम्स, तो ये हो गया अपना question कंप्लीट। अब हम लोग पहुंच चुके हैं Mcq के तरफ। बहुत अच्छे से आपने पूरा देखा है, ठीक है ना। तो चलो अब लास्ट है, product of a rational number and a irrational number is. देखो ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, तो सब बता चुका हूँ। अब सोचो सोचो जल्दी जल्दी अपने मन में question को रीड करो, ऑप्शंस को देखो। The product of a rational number and irrational number is, यहाँ आपको मार्क्स कोई और नहीं देने वाला, खुद ही खुद को मार्क्स देना है। समझो इसको, रैशनल बता दिया मैंने, irrational बता दिया, क्या बोला था, दोनों का कुछ भी करो, रैशनल और irrational दिखे ना, क्या करोगे, irrational, ज्यादा सोचना ही नहीं है, सीधा irrational. LCM of a given number is x and y. LCM of given numbers, not number, given numbers x and y, where y is a multiple of x. Y जो है वो multiple of x है। कभी भी y multiple of x बोल दिया जाए या एक नंबर दूसरे का मल्टीपल है बोल दिया जाए तो LCM बड़ा वाला नंबर होता है और HCF छोटा वाला नंबर होता है ना। So y is a multiple, so y will be the LCM। HCF पूछता तो x हो जाता है। जैसे मैं बताता हूँ, 10 is a multiple of 2, तो 10 और 2 का LCM क्या हो जाएगा, 10, समझे ना। The least number is divisible by all the numbers from 1 to 5, all the numbers from 1 to 5, 1 2 3 4 5 लेके क्या करना है, LCM। सो 1 1 3 2 5, यहाँ 2 से 1 1 3 1 5, यहाँ 3 से 1 1 1 1 5, तो यानी 4 3 12 and 5 60 is the smallest number which is divisible by all the numbers from 1 to 5, both inclusive. यहाँ नंबर्स में ज़्यादा अच्छा होगा कि आप इंटीजर्स और नेचुरल नंबर बोला जाए, वो बेस्ट होगा। नंबर्स में बहुत सारे नंबर्स होते हैं, इसलिए ऐसा बोलना नहीं चाहिए। All the natural numbers, all the natural numbers. Now product of any two consecutive even natural numbers is, देखो भाई दो कंसेक्यूटिव नंबर का जब बात हो रहा है ना, तो पहला नंबर और दूसरा नंबर ये हमेशा कंसेक्यूटिव नंबर्स में एक को इवन होना है, एक इवन होना ही होना है, क्योंकि एक नंबर इवन होता है एक ऑड होता है, ऐसे ही होता है ना, डिविजिबल बाय 2 या रिमाइंडर 1 दे दे। तो 10 अगर है इवन तो 11 है और 10 11, 15 16 तो 15 ऑड है तो 16 इवन है। तो जब इवन आ गया तो प्रोडक्ट जो होगा वो हमेशा क्या हो जाएगा, इवन, क्योंकि product of two odd number बस ऑड होता है, अगर एक भी इवन आ गया उसमें ना इवन। अब लास्ट है HCF of 16 comma y is 8 and LCM of 16 comma y is 48। तो 16 है और y है तो 16 into y करो, यहाँ 8 into 48 करो, यही है ना भाई LCM of two number HCF of two number। तो ये कैंसिल, ये 2 y आया 48 2 24, तो 24 है दूसरा नंबर 24। तो क्या हुआ, कॉन्सेप्ट समझ लिया, क्वेश्चंस सॉल्व कर लिया, असर्शन रीजन, केस बेस्ड और Mcq। इसके बाद भी अभी भी कोई दिक्कत है ना इस चैप्टर में, कमेंट में बताओ, ठीक है, उस पर एडिशनल हम लोग क्लास लेंगे। लेकिन अभी के लिए क्या है, ये one shot, one shot series चल रहा है, फिर एग्जाम के पहले मैराथन आने वाला है और Mcq tricks भी आने वाले हैं। अगर किसी को बहुत ज़्यादा जल्दी है कि नहीं मुझे ट्रिग्नोमेट्री और वो जो पार्ट बी वाला है तो वो सब ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, आप देख सकते हो cbse class 10 के अपने लिस्ट पे। लेकिन अब जो है ये एग्जाम प्रिपरेशन के लिए आपका पूरा एक सीरीज है one shot का, जो आपको ये बिलो 30 बिलो 40 से 80 प्लस 90 प्लस ले जा सकता है। अगर ये सीरीज आपको हेल्पफुल लग रहा है तो और भी दोस्तों में शेयर कर दो, ठीक है ना, बहुत काम होने वाला है और ये आपके भी बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो और लोगों के भी काम आएगा, एग्जाम में अच्छा होगा, वो भी अच्छा कहेंगे आपके बारे में। शेयरिंग इज केयरिंग। चलो फिर अच्छे से रहो, पढ़ते रहो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में स्टैट्स के वीडियो के साथ, मतलब स्टैटिस्टिक्स के साथ, ठीक है। Thank you.